Hello everyone, welcome to our channel MP board English medium. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग आगे बढ़ाने जा रहे हैं हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ को, और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की। सो गाइज, आप लोगों को दिवाली का MP board ने जो आपको सरप्राइज़ दिया है वो तो मेरे अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। इतने जल्दी आप लोगों के एग्जाम डेट अनाउंस कर दी, वो भी काफ़ी आप लोगों के एग्ज़ाम पास में ही है मेरे अकॉर्डिंग तो। बट इस एग्ज़ाम डेट को देखते हुए मेरे ऊपर भी जो जिम्मेदारी है वो बढ़ रही है कि जल्दी से जल्दी मैं आप लोगों का सिलेबस ख़त्म करूँ, यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वगैरह देके ख़त्म करूँ। तो फटाफट मैं आप लोगों के सामने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियोज़ ला रहा हूँ। तो आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि जल्दी से जल्दी इनको नोट डाउन कीजिए, प्लस आप लोगों को इनको प्रैक्टिस भी कर लेना है ताकि हम एंड में रिवीजन बहुत अच्छे से कर पाएँ। तो आज के इस वीडियो में हम जिस चैप्टर की बात करने जा रहे हैं वह है आप लोगों का sir chapter number five surface chemistry. तो इससे पहले हम बात कर लेते हैं कि ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग क्या वेटेज है। तो अगर हम इसके ऑब्जेक्टिव्स को छोड़ दिया जाए तो ऑब्जेक्टिव्स को छोड़ के इस वाले चैप्टर से सिंपली हमको दो नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाने वाला है। ओनली टू नंबर्स का एक छोटा क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इसके ही अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को दो नंबर का जो क्वेश्चन इससे पूछा जा सकता है वो आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। तो मेरे अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन आप लोगों को पूछे जाएंगे वो कुछ इस प्रकार से है। आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप फटाफट से एक पेन और कॉपी ले लीजिए या फिर इस पेज का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बट इन क्वेश्चंस को आप नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा, because अगर आप कोई चीज़ हाथ से लिखते हैं तो आपको हमेशा याद रहती है। और एक कॉपी बनाइए, मैं बार बार बोलता हूँ। देखो गाइस, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो आप पिछले साल वाला बच्चा मेरे चैनल पे था वो जानता है इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है। अगर आप शुरुआत से आखिरी तक बने रहोगे तो रिजल्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो हम बात करें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है what is Tyndall effect. Tyndall effect क्या होता है, ईजी सा क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन है what is peptization. Third question है डिस्क्राइब फ्रीडलिच एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म। चौथा क्वेश्चन है what is electrophoresis. तो ये चार क्वेश्चन है, इसके अलावा भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो पहला क्वेश्चन टिंडल इफेक्ट है, बहुत ईजी सा फिनोमेना होता है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट बचपन से पढ़ते आ रहे हैं हम। पेप्टाइजेशन क्या होता है, मे बी ये टर्म आप लोगों के लिए नया होगा, इसके बारे में भी आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। परीक्षा बूथ प्लस एनसीईआरटी वगैरह में आपको इसके आंसर मिल जाएंगे। तीसरा क्वेश्चन आता है डिस्क्राइब फ्रीडलिच एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म। तो फ्रीडलिच का एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म क्या होता है, ये एक ग्राफ के फॉर्म में भी है, अगर वो ग्राफ आपको याद हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। चौथा क्वेश्चन आता है what is electrophoresis. तो इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से हम चीज़ों को सेपरेट करते हैं, उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोफोरेसिस। इसकी भी प्रॉपर डेफिनेशन आप देख लीजिएगा। इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूँ, मैं आप लोगों की स्टडी एप्लीकेशन के बारे में बताता हूँ, जिससे कि आप लोगों को इन क्वेश्चंस के आंसर ढूंढने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी।
अगर आप बोर्ड एग्जाम या जेईई नीट जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आप लोगों को किसी तरह का डाउट आता है तो मैं आप लोगों के लिए इस वीडियो में एक अमेजिंग एप्लीकेशन लेकर के आया हूँ जिसका नाम है Filo एप्लीकेशन। यहाँ की सबसे स्पेशल बात है कि यहाँ पे twenty four seven expert teacher available रहते हैं। आपको कुछ नहीं, तीन ईजी स्टेप को फॉलो करना है। सबसे पहले प्ले स्टोर से जाकर के इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है या नीचे दी गई लीड लिंक से आपको इसको डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरे स्टेप में आपको सिंपली अपना नंबर डाल के रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है। तीसरे स्टेप में आपको क्वेश्चन की फोटो खींचना है, यहाँ पर टाइप करना है। जैसे ही आप अपना क्वेश्चन पूछेंगे विद इन सिक्सटी सेकंड यहाँ पे एक्सपर्ट टीचर आकर के आपके क्वेश्चन का आंसर देंगे, वो भी वीडियो कॉल पे, जिससे कि आपकी पूरी कंसेप्ट क्लियरिटी हो जाएगी और जितने भी आपके सारे डाउट्स है वो सारे जो टीचर है एक्सपर्ट टीचर वो क्लियर कर देंगे और आपका सारा डाउट पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। तो गाइस देरी किस बात की है, देखिए कितना बढ़िया एप्लीकेशन मैंने आपको सजेस्ट किया है।
अगर आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है तो नीचे दी गई लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको इस ऐप पे किसी तरह का कोई डिस्काउंट चाहिए, आपको इसके पेड कोर्स खरीदना है, तो यहाँ पे मैं अपना रेफरल कोड दे रहा हूँ। अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो आपको टेन परसेंट तक का डिस्काउंट भी मिलेगा। तो फटाफट से Filo app को जाकर के डाउनलोड कर लीजिए।
स्टूडेंट्स, पांचवा क्वेश्चन आता है difference between physisorption and chemisorption. तो क्या होता है फिजिकल एड्सॉर्प्शन और क्या होता है केमिकल एड्सॉर्प्शन, ठीक है, तो आप लोगों को ये लिखना है। छठवां क्वेश्चन आता है difference between absorption and adsorption. तो एड्सॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन दोनों अलग अलग टर्म होती है गाइस, ठीक है। एड्सॉर्प्शन इज सरफेस फिनोमेना और एब्जॉर्प्शन जो है वो बल्क का फिनोमेना होता है। तो इस तरह से आप लोगों को तीन से चार पॉइंट सफिशिएंट होंगे दो नंबर के लिए मेरे अकॉर्डिंग, तो आपको इसको याद कर लेना है। सातवां मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, इसको नोट डाउन कीजिए। What is gold number? Gold number क्या होता है, बार बार पूछा गया है, इसलिए क्वेश्चन को यहाँ पे इंक्लूड किया है मैंने। आठवां क्वेश्चन आता है why does physisorption decrease with increase in temperature? क्यों? क्योंकि फिजिसॉर्प्शन एक सरफेस फिनोमिना होता है, एड्सॉर्प्शन सरफेस फिनोमिना होता है, और जैसे ही सरफेस का टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो वहाँ के जो मॉलिक्यूल्स है वो उड़ जाते हैं और इसी तरह से जो फिजिकल एड्सॉर्प्शन है वो डिक्रीज होता है। इसी तरह के आप लोगों को लॉजिक पर बेस्ड कुछ छोटे मोटे पॉइंट्स याद रखना है जिससे कि आप इन क्वेश्चंस का आंसर ईजिली लिख पाओ। इन सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको लगभग एनसीईआरटी बुक में मिल जाएंगे। अगर नहीं मिलता है तो आप इंटरनेट वगैरह का यूज़ कीजिए, पर इनका आंसर फाइंड आउट कीजिए। ये थे आप लोगों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा। Thank you for watching the video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।